हेलो फ्रेंड्स हाई मैं आपको शार्प टीवी का सर्विस मेनु कैसे ओपन करते हैं यही बाता था हूं आपको कि शार्प लेडी टीवी में आपको पहले मेन को बंद करना पड़ेगा बंद करने के बाद स्टैंड बैं सिंगल बटन रहता है उसमें वालिम प्लस मैनस और यह भी का और चैनल का प्लस मैनस कुछ भी नहीं रहता काली एक ही बटन रहता है पावर का वह पावर बटन प्रिस करके hold करना है hold करके main को on करना है main को on किया तो आपको तोड़ी देर बाद आपको LED blink होने लगेगा red और green में red green red green करके blink होते रहेगा तो तब आपको release करना पड़ेगा standby release करना पड़ेगा standby button release करने के बाद फिर से आपको तो तीन बार एक दो और तीन बार तीसरी बार आपको पकड़ के रखना है पकड़ के रखा तो आपको set on हो जाएगा एक दो तीन सेकेंड में आपको set on हो जाएगा आन होने के बाद आपको release करना पड़ेगा रिलीज किया तो तोड़ी देर बाद आन हो जाएगा और सर्विसमेन पैटन आ जाएगा उसके बाद आपको एरा मार का पाइंट डाउन और राइट लफ्ट और ओके बटन के द्वारा आप उसका एजिस्ट कर सकते हैं और सेलेक्शन नहीं हुआ तो चैनल प्लस मैनस रिमोट में आपको सेलेक्शन ऊपर नीचे सेलेक्शन आएगा ठीक है थैंक्यू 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 वेरी मच पर पाचिक थैंक्यू